सबको तो ये पता है कि Sip में अगर हर महीना थोड़ा-थोड़ा पैसा investment किया जाए तो कुछ सालों बाद वहाँ से एक अच्छा खासा रिटर्न मिलने की चांसेस रहती है। लेकिन 90% से ज़्यादा लोगों को तो Sip का कुछ बेसिक सवालों का जवाब ही पता नहीं रहता है। जैसे कि Sip कितना साल का होता है, Sip में अगर एक या दो महीना पैसा ना डाल पाऊँ तो क्या होगा, Sip करने की क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो अगर आप भी ये सारा सवालों का जवाब बिल्कुल आसान भाषा में ए टू जेड सीखना चाहते हो तो आज की ये वाला वीडियो सिर्फ आपके लिए है। तो Sip सीरीज का ये Part 2 वीडियो होने वाला है। अगर आपने इस सीरीज का Part 1 को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में उस वीडियो का लिंक दे दूंगा, ये वाला वीडियो देखने के बाद वो वाला वीडियो देख लेना। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो सबसे पहला सवाल है कि Sip कितना साल का होता है। तो देखिए, ये जो आपका सवाल है ये सवाल ही गलत है। अगर आप बैंक में अपना पैसा को एफडी करवाने जाते हो तो बैंक वाला आपसे पहले ही पूछेगा कि आप कितना साल के लिए अपने पैसे को एफडी करवाओगे। अगर आप एलआईसी करवाने जाते हो तो एलआईसी का एजेंट आपको पहले ही पूछेगा कि आप कितना साल के लिए इंश्योरेंस करवाओगे, है ना। लेकिन वही बात अगर Sip की हो तो Sip टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना साल तक Sip में पैसा इन्वेस्ट करोगे या फिर कितना दिन तक Sip में पैसा इन्वेस्ट करोगे। आप आज Sip खोलकर आज Sip में पैसा इन्वेस्ट करके कल ही उस पैसे को विड्रॉ कर सकते हो। हाँ, प्रोसेसिंग में एक या दो दिन लग सकता है, समझ रहे हो बात। Sip का कोई फिक्स रूल नहीं है कि आपको इतना साल तक या फिर इतना दिन तक पैसा इन्वेस्ट करते ही रहना होगा। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। इतना समझ गए। दूसरा सवाल ये है कि Sip करने का क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो देखिए, बात अगर फ़ायदे की हो ना तो Sip करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि Sip को अमीर लोग भी कर सकता है, Sip को मिडिल क्लास भी कर सकता है और Sip को गरीब लोग भी शुरू कर सकता है। क्यों कर सकता है? क्योंकि Sip एक मिनिमम अमाउंट से भी शुरू किया जा सकता है। Sip मिनिमम पाँच सौ रुपया से भी शुरू किया जा सकता है, मैक्सिमम का तो कोई लिमिट ही नहीं है। Sip में ऐसा नहीं है कि आपको मोटा पैसा लगाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। Sip मिनिमम पाँच सौ रुपया से भी शुरू हो जाता है। तो यही सबसे बड़ा एडवांटेज है Sip का कि हर क्लास का लोग ही Sip को शुरू कर सकता है। दूसरा फ़ायदा ये है कि Sip में आपको ज़्यादा टाइम देना नहीं पड़ेगा। एक बार आपने Sip को शुरू किया तो जिस फंड में आपने Sip को शुरू किया उस फंड का जो फंड मैनेजर रहेगा वो आपके पैसे को मैनेज करेगा। आपको डेली बेसिस पे चेक करना नहीं पड़ेगा कि मार्केट ऊपर जा रहा है या फिर मार्केट नीचे आ रहा है। जो दिमाग लगाना है आपका फंड मैनेजर दिमाग लगाएगा, आपको ना ज़्यादा टाइम देनी है ना ज़्यादा आपको दिमाग लगाना है। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है। एंड तीसरा फ़ायदा ये है कि Sip के पैसे को आप जब चाहे तब विड्रॉ कर सकते हो। दो तीन दिन प्रोसेसिंग में लगेगा लेकिन जब चाहे तब विड्रॉ कर सकते हो।
आपने एक साल, दो साल, तीन साल तक एसआईपी में पैसा इन्वेस्ट किया, लेकिन तीन चार साल बाद आपको हो सकता है अगर पैसा का ज़रूरत पड़ा तो आप उसी टाइम जितना आपका होल्डिंग अमाउंट रहेगा उस पैसे को रिडीम कर सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो। इतना समझ गए। तीसरा सवाल ये है कि एसआईपी में आखिर रिस्क कितना है। तो देखिए, बात अगर रिस्क की हो ना तो रिस्क तो हर जगह रहता है, लेकिन अगर आपको ये जानना है कि एसआईपी में कितना रिस्क है तो ये जानने से पहले आपको थोड़ा शेयर मार्केट का बेसिक को समझना होगा। तो देखिए, मान लीजिए आपने शेयर मार्केट में कोई कंपनी के शेयर को ख़रीदा और उसमें अपना पैसा इन्वेस्ट किया। अब वो कंपनी अगर अच्छा प्रदर्शन की फ्यूचर में तो वो कंपनी के शेयर का प्राइस भी ऊपर जाएगा और उसमें इन्वेस्ट किया हुआ आपका पैसा भी ऊपर जाएगा। इतना समझ गए। अब अगर वो कंपनी फ्यूचर में ख़राब प्रदर्शन की तो वो कंपनी का शेयर का प्राइस भी नीचे जाएगा और आपका इन्वेस्ट किया हुआ जो पैसा है वो भी नीचे जाएगा। इतना समझ गए। लेकिन बात अगर एसआईपी की हो तो एसआईपी का पैसा तो आप एक म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हो और आई होप आपका म्यूचुअल फंड का फंडा पता होगा। म्यूचुअल फंड वाला एक नहीं, दो नहीं, पंद्रह, बीस, तीस, चालीस कंपनी में पैसा को इन्वेस्ट करता है। यानी कि आप जो एसआईपी में पैसा इन्वेस्ट करोगे, एसआईपी को शुरू करोगे, वो पैसा आपका एक या दो कंपनी में इन्वेस्ट नहीं होगा, वो पैसा आपका तीस चालीस कंपनी में इन्वेस्ट होकर डाइवर्सिफाई हो जाएगा। तो वो तीस चालीस कंपनी में से मान लीजिए दस कंपनी डूब भी गई, लेकिन तीस कंपनी तो रहेगी ना, तीस कंपनी तो ग्रो करेगी ना। तो कुल मिलाकर बात यह है कि एसआईपी में रिस्क कितना है, इसका जवाब यही है कि रिस्क तो है, लेकिन रिस्क का जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा कम है। हो सकता है शॉर्ट टाइम में आपने जो इन्वेस्ट किया उसका अमाउंट नीचे चला गया, लेकिन अगर आप लंबे टाइम तक होल्ड करते हो तो अल्टीमेटली ऊपर ही जाता है आपका इन्वेस्टेड अमाउंट, है ना। तो रिस्क है, लेकिन रिस्क का चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम होता है। चौथा सवाल ये है कि एसआईपी आखिर कौन से फंड में करे, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए, अगर आप शेयर मार्केट में कोई भी कंपनी के शेयर को खरीदने जाते हो तो कंपनी के शेयर को खरीदने से पहले आप उस कंपनी के शेयर को एनालाइज करते हो कि नहीं कि ये शेयर आपको फ्यूचर में रिटर्न देगा या फिर नहीं देगा, एनालाइज करते हो ना। उसी तरह आपको एसआईपी शुरू करने से पहले आपको फंड को सिलेक्शन करना है आपकी आप कौन से फंड में एसआईपी शुरू करोगे। अगर आप सही फंड को सिलेक्शन करोगे तो आपको फ़ायदा मिलेगा, लेकिन अगर आप गलत फंड में एसआईपी को शुरू करोगे तो आपका लॉस ही होगा। समझ रहे हो बात। तो कुल मिलाकर आपको एसआईपी शुरू करने से पहले फंड को एनालाइज करना है, फंड को सिलेक्शन करना है। एक सही फंड में अगर आप एसआईपी करते हो तो आपको फ़ायदा ही मिलेगा। अब मैंने इस टॉपिक पर एक डिटेल वीडियो बनाया है कि एसआईपी के लिए आखिर सही फंड कौन सा है, तो अगर आपको उस वीडियो को देखना है तो ऊपर आई बटन में दे रहा हूँ, ये वाला वीडियो देखने के बाद वो वाला वीडियो देख लेना, तो आपको ये पता चल जाएगा कि एसआईपी के लिए आखिर कौन सा कौन सा फंड सही रहता है। पांचवा सवाल ये है कि एसआईपी में अगर एक या दो महीना पैसा ना डाल पाओ तो क्या होगा, और ये सवाल बहुत बार पूछा जाता है। देखिए, अगर आप एसआईपी में एक या दो महीना पैसा ना डाल पाओ तो कुछ भी नहीं होता है, ना ही आपको कोई चार्जेस देनी पड़ेगी और ना ही आपसे कोई फ़ाइन लेगा। आप जो महीना पैसा ना डाल पाओ वो महीना ऑटोमेटिक स्किप हो जाएगा।
मान लीजिए आप हर महीना एसआईपी में पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट करते हो, तो अगला महीना अगर आप इन्वेस्ट ना कर पाओ तो उसके बाद महीना आपको दस हज़ार देना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं है। डबल देना पड़ेगा ऐसा भी नहीं है, पाँच ही हज़ार जितना का आपका इंस्टॉलमेंट है उतना अमाउंट ही देना पड़ेगा। जो महीना आप ना दे पाओ वो महीना ऑटोमेटिक स्किप हो जाएगा एंड उसके बाद वाला महीना में आपको डबल भी इंस्टॉलमेंट नहीं देना पड़ेगा। जितना का आप एसआईपी कर रहे हो उतना ही अमाउंट आपको देना पड़ेगा। समझ रहे हो बात? ना ही कोई चार्जेस लगती है, ना ही कोई फाइन लगता है और ना ही आपको डबल ट्रिपल इंस्टॉलमेंट देना पड़ेगा। अगर आप कोई महीना ना डाल पाओ तो वो महीना ऑटोमेटिक स्किप हो जाएगा। इतना समझ गए? आखिरी सवाल ये है कि एसआईपी आखिर शुरू कैसे किया जाता है। तो देखिए, अगर आपको एसआईपी शुरू करना है तो उसके लिए आपको दो अकाउंट बनानी पड़ेगी। पहला है बैंक अकाउंट एंड दूसरा है डीमेट अकाउंट। अगर आपका बैंक अकाउंट नहीं है तो पहले तो आप अपना बैंक अकाउंट को बनवा लो। उसके बाद अगर आपका डीमेट अकाउंट नहीं है तो नीचे मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से जाके डाउनलोड करके आप कहीं भी अपना डीमेट अकाउंट को खुलवा सकते हो, ग्रो, अपस्टॉक्स, एंजल वन, जीरोधा। इतना समझ गए? जब आपका बैंक अकाउंट और डीमेट अकाउंट दोनों बन जाएगा तो आप ये दोनों अकाउंट को लिंक कर दोगे, लिंक हो जाएगा। उसके बाद आप अपना डीमेट अकाउंट से एसआईपी शुरू कर पाओगे। अब अगर आपको ये जानना है कि कैसे आखिर अपने मोबाइल से एसआईपी शुरू किया जाता है डीमेट अकाउंट बन जाने के बाद, तो ये लेफ्ट वाली वीडियो देख लेना। ये वाला वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आप अपने डीमेट अकाउंट से कैसे एसआईपी को शुरू कर पाओगे।